तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि छत में पाइप डालने का सही तरीका क्या होता है। तो इसी टॉपिक पर आज हम एक वीडियो अपलोड करने जा रहे हैं। छत में पाइप डालने का सही तरीका क्या होता है, आप अपने घर में खुद छत में पाइपिंग कैसे कर सकते हैं, तो उसका सही तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो के एंड तक देखें और लाइक और सब्सक्राइब कर दें। तो सबसे पहले छत में पाइप डालने का सही तरीका यह है कि आप अपने घर में हमेशा हेवी क्वालिटी का सामान डालें। जैसे ये फैन बॉक्स हो गया, हेवी क्वालिटी का फैन बॉक्स है, बहुत ही अच्छा है। और हमेशा जो भी यूज करें इंटरनल फिटिंग का सामान, वो सब हेवी क्वालिटी का होना चाहिए। ये कॉन्सील्ड बॉक्स है, ये भी क्वालिटी, ये सिप्रा कंपनी का है, बहुत बहुत हेवी है, इसका क्वालिटी भी बहुत हेवी है, कोटेड है, बहुत मस्त है। तो आप इसे ही परचेज करें। इसके बाद से जो आपको यूज करना है, वो पच्चीस एम एम का बेंड यूज करना है। ये भी हेवी क्वालिटी का बेंड होना चाहिए, अच्छा कंपनी का बेंड होना चाहिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही हेवी क्वालिटी का ब्रांडेड है, बहुत मस्त है। तो इस तरह का ही बेंड आप यूज़ करें, पैसे ना बचाएं। पैसे बचाने के चक्कर में पता चला कि आपका पाइप ब्लॉक हो जाए, चाहे बेंड टूट जाए। तो इस तरह का काम ना करें, हमेशा अच्छा क्वालिटी का सामान यूज करें। जैसे कि ये, ये भी बेंड बहुत अच्छा है, पच्चीस एम एम का बेंड है, मारुति कंपनी का बेंड है, लेकिन बहुत हेवी क्वालिटी का है। उसके बाद से आप जैसे पाइप है, मल्होत्रा का यूज कर सकते हैं, एच एम एस, एंकर का यूज कर सकते हैं, एच एम एस, नॉर्पी का पाइप यूज कर सकते हैं, एच एम एस। तो एच एम एस पाइप का आप हमेशा छत में यूज करें। इसके बाद पीवीसी, पीवीसी टेप का यूज मत करें, ये मास्किंग टेप है, मास्किंग टेप का यूज़ करें। मास्किंग टेप से क्या होता है कि पाइप आपका ब्लॉक नहीं होगा। हमेशा मास्किंग टेप का यूज़ करें और सही तरीके से टेपिंग करें ताकि कंक्रीट पाइप के अंदर ना जाए और आपका पाइप ब्लॉक ना हो। तो ठीक है, इतना सामान आप यूज करें। उसके बाद से <clears throat> पहले मेजरमेंट करें और मेजरमेंट करने के बाद फैन बॉक्स, कंसील्ड बॉक्स रखें। मेजरमेंट करने के जगह जगह पे जहाँ जहाँ आपका मेजरमेंट हुआ है वहाँ पर वहाँ पे कंसील्ड बॉक्स, फैन बॉक्स रख दें। जैसे यहाँ पे कंसील्ड बॉक्स रख दिया गया है, यहाँ भी कंसील्ड बॉक्स रख दिया गया है, ये पाइप कंसील्ड बॉक्स में चला गया है। डीप जंक्शन भी यूज कर सकते हैं आप, देख सकते हैं डीप जंक्शन यूज हुआ है यहाँ पे। तो सारे पाइप को आप जैसे इस लाइन में है तो आप इस लाइन में के सारे कंसील्ड को आपस में मिला दें। उसके बाद से यहाँ पे देखिए कंसील्ड बॉक्स है, हम बता रहे हैं। फिर इस वीडियो में देखिए कॉन्सील्ड बॉक्स आपको दिख रहा है, तो इस कॉन्सील्ड बॉक्स को आप हमेशा आपस में मिला दें। यहाँ पर देखिए, यहाँ कॉन्सील्ड से एक ड्रॉप उतारा गया है, यहाँ भी एक ड्रॉप उतारा गया कॉन्सील्ड से।